My dear friend welcome back to today's video. So guys आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि क्यों RCC staircase fail होता है। कुछ रीजन है जो कि डिस्कस करेंगे आज के वीडियो में, ठीक है। तो गाइस साइट पे साइट पे मिस्त्री लोग या फिर कॉन्ट्रैक्टर लोग क्या क्या गलती करता है जो कि RCC staircase fail होता है, ठीक है। तो आज के वीडियो में वही कुछ पॉइंट है जो डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पॉइंट क्या है? For providing large number of steps. तो गाइज अगर मैक्सिमम नंबर ऑफ steps देंगे तो क्या होगा, RCC staircase का क्या फेलिंग चांस बढ़ जाएगा, ठीक है। या बारह नंबर से भी ज़्यादा देते हैं, ग्यारह बारह नंबर जो कि ओके है, ठीक है। अगर उससे ज़्यादा देते हैं steps तो फेलिंग चांस हम लोग का क्या है, बढ़ जाता है, ठीक है। तो गाइज हम लोग को जो रिक्वायर्ड steps है जो कि ग्यारह बारह है उतना ही नंबर में हम लोग को देना है, ठीक है। उससे ज़्यादा देंगे तो क्या होगा, हम लोग को फेलिंग चांस staircase का बढ़ जाएगा, ठीक है। तो गाइज सेकेंड पॉइंट क्या है हम लोग को, lack of top extra bar. तो गाइज कुछ मिस्त्री लोग क्या बोल, उनको पता भी नहीं होता है कि टॉप एक्स्ट्रा बार भी दिया जाता है staircase में, ठीक है। तो गाइज अगर टॉप एक्स्ट्रा बार नहीं देते हैं तो क्या होता है, हम लोग को फेलिंग चांस बढ़ जाता है, ठीक है। तो गाइज इस, इस पिक्चर में देख सकते हैं इसमें टॉप एक्स्ट्रा बार नहीं दिया गया है, तो क्या है इसमें फेल होने का चांस बढ़ जाता है, ठीक है। तो गाइज कभी भी staircase कास्ट करते वक्त क्या होता है, हम लोग को टॉप एक्स्ट्रा बार देना ज़रूरी होता है, ठीक है। तो गाइज चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, क्या है, absence of absence of beam under stair landing. तो गाइज लैंडिंग कास्ट करने के बाद क्या होता है, हम लोग को बीम कोई कोई staircase में नहीं देते हम लोग, ठीक है। तो गाइज बीम बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। और एक कैंटिलीवर स्लैब होता है यहाँ पर। तो गाइज इसके अंदर क्या होता है, कुछ मिस्त्री लोग कुछ कॉन्ट्रैक्टर लोग क्या देता है, बीम इसके अंदर नहीं देता है, ठीक है। तो गाइज बीम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बीम देना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो गाइज चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, क्या हम लोग का थिकनेस ऑफ वेस्ट स्लैब। तो guys thickness of waste slab, ये है वेस्ट स्लैब गाइज, ये जो है ये पूरा इसको वेस्ट स्लैब बोला जाता है। तो गाइज इसका थिकनेस जो है हम लोग को फाइव इंचेस क्या होता है हम लोग को मेंटेन करना पड़ता है, ठीक है। तो गाइज फाइव इंच इसका क्या है हम लोग का थिकनेस होना चाहिए, ठीक है। और फाइव इंच से कम होता है थिकनेस तो क्या है staircase फेलिंग का चांस बढ़ जाता है, ठीक है। तो गाइज ये पॉइंट सब है जो कि staircase कंस्ट्रक्शन के वक्त याद रखना पड़ता है, ठीक है। तो गाइज चलते हैं अगले पॉइंट में हम लोग क्या है कि एंगल, एंगल बहुत ही ज़रूरी है staircase में गाइज। तो गाइज आप देख सकते हैं इस staircase का, तो गाइज कभी भी staircase कास्ट करते हैं तो उसका एंगल ध्यान में रखना पड़ता है, माइंड में रख के चलना पड़ता है, ठीक है। तो गाइज एंगल हम क्या देंगे, 30 से 45 डिग्री तक एंगल देंगे, ठीक है। 30 से 45 डिग्री तक एंगल देंगे, उससे ज़्यादा या फिर उससे कम हम लोग नहीं देंगे। अगर हम 45 से ऊपर देंगे तो क्या होगा, हम लोग को चढ़ने में दिक्कत होगा। 30 से नीचे देंगे तो क्या होगा, इसका फेलिंग चांस बढ़ जाता है, ठीक है। तो गाइज 35 डिग्री हम लोग दे सकते हैं। 35 डिग्री हम लोग क्या देंगे, इसका जो एंगल रहेगा वो 35 डिग्री में हम लोग दे सकते हैं, ठीक है। जो ट्रेड है और राइजर का डायमेंशन जो है स्टैंडर्ड डायमेंशन हम लोग को फॉलो करना है, और जो लैंडिंग का जो डायमेंशन वो भी फॉलो करना है। तो गाइज ये, ये कुछ पॉइंट है जो कि staircase कंस्ट्रक्शन के टाइम क्या है हम लोग को याद करना पड़ता है, ठीक है। अ, इसको मेंटेन करके चल, चलना पड़ता है, ठीक है। तो गाइज ये था आज के वीडियो में। अ, अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करना, ठीक है, और सब अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, ठीक है। Thank you for watching this video, bye bye, meet you in next video.